कोरोना की मार से भारती आटोमोटिव बाजार भी उबरने की पूरी कोशिश कर रहा है कई आटोमोबिल कमपनियां अपने नए प्रोड़क्ट्स बाजार में लॉंच करने की तैयारी में जुट गई है फरवरी में भी आटोमोटिव मार्केट में काफी चहल पहल देखने को मिलेगी तो आए नजर डालते हैं उन चार दमदार SUV पर जो फरवरी के महीने में भारती बाजार में दस्तक देंगी महीने की शुरुआत में ही आटी अपने मशूर लगजरी SUV Q7 के फेसलिफ्ट मॉडल को लॉंच करने जा रही है आटी Q7 फेसलिफ्ट को तीन फरवरी को लॉंच किया जाएगा अपरेल 2020 में इस SUV को भारत में डिसकंटिन्यू कर दिया गया था लेकिन इस दमदार SUV की भारती बाजार में एक बार फिर वापसी हो रही है आटी Q7 फेसलिफ्ट के एक्स्टीर डिजाइन में बदलाव किया जाएगा और साथ ही इसे नई टेकनलोजी से भी लैस किया जाएगा इस बार आटी Q7 सिर्फ पेट्रोल इंजन आप्शन के साथ आएगी इसे 3 लीटर V6 टर्बो इंजन से लैस किया जाएगा जो करीब 340 HP का पावर देगा किया की अगली पेशकश कैरेंस का इंतजार बेसबरी से किया जा रहा है यह भारत में कंपनी का चौथा प्रोडक्ट होगा किया को भारत में अच्छा रिस्पॉंस मिल रहा है जिसे देखकर कंपनी भी काफी उत्साहित नजर आ रही है किया कैरेंस 6 और 7 सीटर कंफिगरेशन में आएगी जिसे 1.5 लीटर पेट्रोल और 1.5 लीटर डीजल इंजन से लैस किया जाएगा इसके अलावा यह कार 1.4 लीटर टर्बो पेट्रोल इंजन के साथ भी आएगी फीचर्स के मामले में भी यह कार अपने कॉम्पुटीटर्स को कड़ी टकर देती नजर आएगी किया कैरेंस का सीधा मुकाबला मारुती सुजुकी अर्टिगा और टोयटा इन्नोवा क्रिस्टा से होगा अपनी दमदार SUVs के लिए जाने जाने वाली जीप फरवरी में एक नई पशकश लेकर आ रही है जीप कंपस के ट्रेल हॉक वेरियंट को फरवरी में लॉंच किया जाएगा हाला कि इसमें छोटे मोटे ही बदलाओ देखे जा सकते हैं सबसे बड़ा बदलाओ इस SUV के इंटीर में किया जा सकता है जीप कंपस ट्रेल हॉक 2 लीटर डीजल इंजन के साथ आएगी जिसे 9-speed automatic transmission से last किया गया है खबर है कि कंपनी इस वेरियंट का limited production करेगी फरवरी में ही एक और luxury SUV लॉंच की जाएगी Lexus NX 350H के second generation model को भारती बाजार में उतारा जा रहा है Lexus NX 350H के styling में बड़ा बदलाओ किया गया है इस SUV में बड़े spindle grill, नया bumper और नया LED टेल लैंप में ज़र आएगा इंटीरियर में भी कई बड़े बदलाओ देखे जाने की उमीद है NX 350H तीन trims में उपलब्ध होगी कंपनी ने फिलहाल इसकी कीमत का खुलासा नहीं किया है अजय।